हेलो गाइस, तो आज मैं जिस koreandrama को एक्सप्लेन करने वाली हूँ इसका नाम है hierarchy. ये सीरीज हाल ही में ही रिलीज हुआ है और इसकी मुझे लिटरली बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी। तो चलिए बिना किसी देरी के कहानी शुरू करते हैं। कहानी के शुरुआत में हम एक लड़के को देखते हैं जो किसी से अपनी जान बचाकर भाग रहा था। भागते भागते वो किसी से कॉल पर बात करते हुए कहता है, मैं सब कुछ एक्सपोज कर दूंगा, यहाँ के सारे लोग पागल हैं। उसी मोमेंट पर वो किसी कार के सामने आ जाता है जिससे उसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। सीन शिफ्ट होता है और हमें जूसिन हाई स्कूल दिखाया जाता है जो बहुत ही प्रेस्टिजियस स्कूल था। यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर वालों की ओपनिंग सेरेमनी चल रही थी। प्रिंसिपल यहाँ पर किसी scholarship के बारे में बात कर रही थी जो बहुत ही गिने चुने बच्चों को मिलता था, ऐसे बच्चे जो केपेबल हो। और इस साल का scholarship एक कांगा नाम के लड़के को दिया जाता है जो बेसिकली हमारा मेन लीड कैरेक्टर है। इस सीरीज में इसका नाम कांगा है, लेकिन आगे के एपिसोड्स में मैं इसे कैंग कह के बुलाऊंगी ताकि ज्यादा मैसी ना हो जाए और लोगों के लिए समझना ईजी हो। जब कैंग को स्टेज पर बात करने के लिए बुलाया जाता है तो उसे देखकर सारे बच्चे बोलने लगते हैं कि आखिर scholarship वाले बच्चों को यहाँ पर बुलाया क्यों जाता है, जबकि वो लोग यहाँ पर टिक ही नहीं पाते। कैंग ने बोलना स्टार्ट ही किया था, इतने में वहाँ पर रियान नाम के लड़के की एंट्री होती है। जब तक रियान सीट पे बैठ नहीं जाता तब तक माइक को ही बंद कर दिया जाता है। इससे एक बात तो क्लियर हो चुकी थी कि रियान किस लेवल का अमीर इंसान है। सेरेमनी खत्म होते ही कैंग वहाँ से उठ के जाने लगता है। इतने में एक लड़का उसे रोक देता है। पता चलता है जब तक रियान वहाँ से उठ के निकल ना जाए तब तक वहाँ पर किसी को खड़े रहने की भी परमिशन नहीं थी। ये सब देखकर उसे बहुत अजीब लग रहा था। अब वो जैसे अपने स्पेशल क्लास के लिए आता है तो टीचर उसे वहाँ से भगा देती है। कहती है तुम एक scholarship स्टूडेंट हो, तुम इस रूम में अलाउड नहीं हो। पता चलता है कि ये क्लास कुछ स्पेशल बच्चों के लिए रिजर्व करके रखी गई थी। टीचर उसे दूसरे क्लास में जाने के लिए कह देती है। वो जैसे ही वहाँ पर पहुंचता है तो कोई उसे वहाँ पर बैठने ही नहीं दे रहा था, क्योंकि यहाँ पर भी सारे लोग का सीट पहले से ही रिजर्व था, इसीलिए वो बेचारा पीछे वाले सीट पर जाकर बैठ जाता है। यहाँ तक कि वो सीट टूटी हुई थी। फिर अगले सीन में हम रियान और हेरा नाम की लड़की को देखते हैं। हेरा उसे किसी जेई नाम की लड़की के बारे में पूछ रही थी। कहती है अब जब तुम दोनों साथ में नहीं हो तो फिर तुम्हें मुझे डेट करना चाहिए। वो रियान को पटाने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन वो उसे जरा भी भाव नहीं देता। फिर अगले सीन में हेरा उसी लड़की जेई को एयरपोर्ट से लेने के लिए आती है। हेरा उससे पूछती है, तुम तीन महीने के लिए अमेरिका क्यों गई थी? इतने टाइम से तुमने हमसे बात भी नहीं की, कहीं तुम्हारा और रियान का झगड़ा तो नहीं हुआ है? उसने तुम्हें बहुत कॉल्स किए पर तुमने तो उसका भी फोन नहीं उठाया। जेई कहती है मैं सबसे कुछ कहना चाहती हूँ, इसलिए कल तुम सबको रेसिंग ट्रैक के पास लेकर पहुंच जाना। फिर हमें गैदरिंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जेई के पेरेंट्स के साथ साथ और भी वहाँ पर बहुत सारे लोग आए थे। सारे ही लोग जेई की बहुत तारीफ करते हैं क्योंकि वो सुंदर तो थी, साथ ही में वो पढ़ाई में भी बहुत अच्छी थी। लेकिन जेई के पेरेंट्स का पूरा ध्यान जेई पर नहीं बल्कि उसके भाई पर था। उसी गैदरिंग में हम कैंग को देखते हैं। थोड़ी ही देर में वो वहाँ से उठ के निकल जाती है। इतने में उसके डैड उसके सामने आते हैं। कहते हैं तुमने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, तुम्हें अभी के अभी जाकर चेंज करना होगा, तुम्हें बिल्कुल अपनी मॉम की तरह ड्रेसअप होना चाहिए। तो जेई पूछती है आप कौन से मॉम की बात कर रहे हो, मेरी मॉम की या फिर स्टेप मॉम की? ये सुनकर उसके डैड बहुत चिल्लाते हैं। कहते हैं ये तुम भी जानती हो कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, उसकी जिसने तुम्हें पाल पोस के बड़ा किया है, ना कि उसकी जिसने तुम्हें जन्म दिया है।
ये सब सुनकर जेई को बहुत बुरा लगता है। तो यहाँ पर एक बात रिवील होती है कि उसके डैड ने दूसरी शादी की थी। वो जेई की रियल मॉम को पसंद ही नहीं करते थे। साथ ही में वो कहते हैं तुम्हें लिपस्टिक भी चेंज करना चाहिए, ये कलर कितना वल्गर लग रहा है, बिल्कुल तुम्हारी मॉम की तरह। उसके डैड लिटरली उसे टॉर्चर कर रहे थे। वो अपनी पसंद से कुछ कर भी नहीं सकती थी। उन्होंने उसकी पूरी लाइफ कंट्रोल करके रखी थी। उसे बहुत गुस्सा आ गया था। वो अपने ड्रेस का ऊपर वाला पोर्शन ही फाड़ देती है। वहीं पर हम कैंग को देखते हैं। वो जेई से बात करने की कोशिश करता है, कहता है मैं यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करता हूँ। वो उसे अपना टाई ऑफर करता है, कहता है तुम्हें अपना फेस साफ कर लेना चाहिए। तो जेई कहते तो मुझे अपना शर्ट दे दो, मुझे अभी कहीं जाना है, मैं ऐसे कंडीशन में बाहर नहीं जा सकती। पहले तो कैंग हेजिटेट करता है, लेकिन बाद में वो उसे अपना शर्ट दे देता है। थोड़ी ही देर में वो रेसिंग ट्रैक्स पर पहुंच जाती है जहाँ पर वो लोग मिलने वाले थे। वहीं पर हम एक लड़के वूजिन को देखते हैं जो हेरा के साथ में आया था। कुछ ही देर में रियान वहाँ पर पहुंचता है। पता चलता है कि वो चारों बेस्ट फ्रेंड्स थे। रियान जेई से पूछता है क्या तुम्हारे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है? जेई कहते हैं मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलने वाली हूँ, जो भी इस गेम को जीतेगा उसकी विश पूरी हो जाएगी। क्या तुम मेरे साथ रेस करने के लिए तैयार हो? रियान कहते हैं अगर मैं जीत गया तो तुम्हें सबसे पहले एक्सप्लेन करना होगा कि आखिर तुम ऐसा बिहेव क्यों कर रही हो। रेस शुरू होते ही जेई काफी अग्रेसिव हो गई थी क्योंकि उसे कैसे भी करके जीतना था। रियान अपनी पूरी कोशिश करता है लेकिन वो चाहकर भी जीत नहीं पाता। वो जेई से पूछता है तुम ऐसे गाड़ी क्यों चला रही थी, अगर कुछ हो जाता तो? जेई कहती है मैं रेस जीत गई हूँ, इसलिए आज के बाद से हम दोनों के बीच में कोई रिश्ता नहीं है, जो कुछ भी था सब कुछ यहीं पर खत्म होता है, मैं तुमसे ब्रेकअप कर रही हूँ। रियान उससे पूछने की बहुत कोशिश करता है, कहता है कम से कम मुझे रीजन तो बता दो, तुम पिछले तीन महीने से गायब थी और अब तुम ये कह रही हो कि तुम्हें ब्रेकअप करना है। जेई कहती है ब्रेकअप का कोई रीजन नहीं है, मुझे बस तुम्हारे साथ नहीं रहना है, अगर तुम चाहते हो तो हम दोनों फ्रेंड्स रह सकते हैं, लेकिन इससे ज्यादा कुछ भी एक्सपेक्ट मत करना। फिर अगले सीन में जैसे ही क्लास स्टार्ट होता है तो कैंग जेई को नोटिस करता है। वो उसे वेव करने की कोशिश भी करता है लेकिन वो ध्यान नहीं देती। क्लास खत्म होते ही वो एक लड़की से पूछता है मुझे मेरे क्लासेस में कुछ चेंजेस करने हैं, इसके लिए मुझे किससे बात करनी पड़ेगी? तो वो लड़की बहुत ही रूडली जवाब देती है, कहती तुम मुझसे ये सब क्यों पूछ रहे हो, तुम्हें तो scholarship वाले बच्चों से पूछना चाहिए। फिर जब सारे बच्चे ग्राउंड के पास थे तो कुछ लोग स्टेडियम के पास बैठे हुए थे। इतने में कैंग वहाँ पर पहुंचता है। वो सोचता है उसे भी यहीं बैठना चाहिए, लेकिन तभी कुछ लड़के आकर उसे पकड़ लेते हैं। कहते हैं तुम्हारा दिमाग खराब है क्या, तुम्हें अभी तक समझ नहीं आया कि आखिर तुम्हारी जगह क्या है? उस टाइम रियान असेंबली से उठा भी नहीं था और तुम उसके पहले ही उठ गए। क्लास में भी तुम जहाँ चाहे वहाँ आकर बैठने की कोशिश कर रहे थे और अभी तुमने स्टेडियम में स्टैंड पे बैठने की कोशिश की। कैंग कहता है इसमें गलत क्या है, क्या मैंने कुछ गलत कर दिया? तो वो बंदा चानमिन उससे कहता है मेरी बात तुम ध्यान से सुन लो, चाहे तुम पहले किसी भी स्कूल में क्यों ना गए हो, ये स्कूल वैसा नहीं है, यहाँ के रूल्स अलग हैं, कभी भी गलत लोगों को गुस्सा मत दिलाना, वो सारे रॉयल बच्चे हैं। कैंग पूछता है रॉयल से तुम्हारा मतलब क्या है? तो एक लड़की बताती है यहाँ के सारे रॉयल बच्चों को अलग टाई दी जाती है और हम scholarship वालों को अलग, ताकि हमारा स्टेटस उनसे अलग दिख सके। रियान के ग्रैंडफादर ने ये स्कूल बनाया था और उसकी पूरी फैमिली इसी स्कूल से ग्रेजुएट हुई है। वो लोग इतने अच्छे लोग हैं, इसलिए हम जैसे बच्चों को scholarship मिल पाई, उन्हें इज्जत मिलना तो जायज है ना। ये सब सुनकर कैंग हंसने लग जाता है, कहता है उन्हें रॉयल्टी वाले ट्रीटमेंट मिलना ये कुछ ज्यादा ही नहीं हो रहा है। तो चानमिन उससे कहता है तुम्हें पता भी है तुम यहाँ पर आए क्यों हो, एक scholarship स्टूडेंट का स्पॉट खाली हो गया था, उसी की जगह पर तुम यहाँ पर आए हो, क्या तुम्हें इसका रीजन पता है? उस बच्चे ने भी मेरी वार्निंग नहीं सुनी और अपनी लाइन क्रॉस करने की कोशिश की, जिसके बाद रियान ने उसे जान से मार दिया। लेकिन इतना कहने का भी कैंग पे कोई असर नहीं हो रहा था।
वो कहता है कि मैं समझ रहा हूँ कि तुम क्या कहना चाहते हो, मुझे तो कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि मैं उन लोगों का दोस्त बन जाऊँ, तब जाकर मेरी स्कूल लाइफ थोड़ी ईजी हो जाएगी। इतना कहकर वो रियान के पास पहुंच जाता है। वो उसे अपना इंट्रोडक्शन देता है, कहता है मुझे तुमसे बात करने का मौका ही नहीं मिला, लेकिन वहाँ के सारे लोग उसे इग्नोर कर देते हैं। तभी हेरा उससे कहती है एक वेलकम पार्टी होने वाली है, तुम्हें भी उस पार्टी में आना चाहिए, मैं तुम्हारे लिए कार भिजवा दूंगी। फिर हमें पार्टी का सीन दिखाया जाता है। ये कोई नॉर्मल सी पार्टी नहीं थी, बल्कि यहाँ पर तो रेव पार्टी चल रही थी। कैंग जैसे ही वहाँ पर पहुँचता है तो वो लोग एक गेम खेलना स्टार्ट करते हैं। हेरा उससे कहती है ये गेम scholarship वाले बच्चों के साथ खेला जाता है। कहती है तुम्हें एक शॉट पीना होगा, यहाँ पर टोटल फाइव शॉट्स हैं, उसमें से एक स्पेशल है और बाकी के रेगुलर हैं। कैंग कहता है मैं अल्कोहल नहीं पीता, लेकिन वो लोग उसे पीने पर मजबूर कर देते हैं। उसे समझ में नहीं आता कि आखिर इसमें से नॉर्मल कौन सा होगा, लेकिन वो कुछ सोचकर एक शॉट पी लेता है। लेकिन एक्चुअली में उन लोगों ने पांचों शॉट्स में कुछ मिलाया था, यानी कि वो कोई भी पिए इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। तभी उसकी नजर जेई पे जाती है। थोड़ी ही देर में कैंग का दिमाग घूमने लग जाता है। वो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका था, लेकिन फिर भी वो खुद को संभाल लेता है। थोड़ी ही देर में वो लोग ट्रूथ एंड डेयर खेलना स्टार्ट करते हैं। दूसरी तरफ जेई के पास एक अननोन नंबर से बहुत सारे मैसेजेस और बहुत सारे वीडियोस आते हैं। मैसेज में लिखा था अगर ये वीडियो तुम्हारे डैड को मिल गया तो फिर तुम्हारे साथ क्या होगा। थोड़ी ही देर में वो अंदर आती है। रियान ने उसके लिए बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट किया था। वो उससे माफी मांगता है। जेई कहती है तुम्हें माफी मांगने की जरूरत नहीं है, तुम बस ये बात एक्सेप्ट कर लो, हमारे बीच में जो कुछ भी था वो सब कुछ खत्म हो चुका है। इस तरफ गेम खेलते हुए कैंग का टर्न आ जाता है। वो कहता है मैं डेयर करने के लिए तैयार हूँ। तो एक लड़की उससे कहती है तुम्हें यहाँ पर किसी एक लड़की को किस करना होगा। कैंग उन सारी लड़कियों को देखने लग जाता है, लेकिन वो उनमें से किसी को किस नहीं करता और मन में कहता है आई होप तुम भूले नहीं हो कि मैंने तुमसे कौन सा प्रॉमिस किया था। यहाँ से हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कैंग किसी की बॉडी के सामने बहुत रो रहा था। पता चलता है ये उसी लड़के की बॉडी थी जिसको हमने सीरीज के शुरुआत में देखा था, जब वो किसी गाड़ी के सामने आ गया था। कैंग कहता है मैंने कहा था चाहे मुझे जो कुछ भी करना पड़े मैं वो सब कुछ करूंगा ताकि मैं उस इंसान का पता लगा सकूं जिसने तुम्हारे साथ ये सब किया है। यही सोचकर वो उसी रूम में पहुंच जाता है जहाँ पर रियान और जेई थे। वो मन में कहता है मैं रियान को छोड़ूंगा नहीं, उसने तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया मैं वो सब कुछ एक्सपोज करके रहूंगा। उसी मोमेंट पर वो जेई को सीधा किस कर लेता है और ऐसा करने से वो भी उसे रोकती नहीं। और इसी सीन के साथ एपिसोड वन यहीं पर खत्म होता है। एपिसोड टू के शुरुआत में हम वुजिन को देखते हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि उसका और टीचर जिसू का अफेयर चल रहा था। दूसरी तरफ हम रियान को देखते हैं। तभी उसे पार्टी का सीन याद आता है जहाँ पर कैंग ने जेई को किस कर लिया था और रियान ने गुस्से में उसे एक पंच मारा था। उसी टाइम पर एंट्री होती है रियान के मॉम की, जिनके स्वागत में सारे एम्प्लॉय झुककर खड़े थे। तभी रियान उनसे बात करने के लिए आता है। कहता है आप तीन महीने से घर से बाहर हो, हम दोनों के बीच में ठीक से बात भी नहीं हुई है, एटलीस्ट आपको मेरे बारे में पूछना चाहिए कि आखिर मैं हूँ कैसा। मैं सिर्फ अठारह साल का हूँ, मुझे भी अपने पेरेंट्स की जरूरत पड़ती है। तो उसकी मॉम कहती है तुम्हारे देखभाल के लिए मैंने पंद्रह स्टाफ मेंबर्स रखे हैं, फिर भी तुम्हें मेरा अटेंशन चाहिए। ये सुनकर रियान को बहुत बुरा लगता है। फिर अगले सीन में हम कैंग को देखते हैं। वो जैसे ही स्कूल पहुंचता है तो वहाँ पर वो अपने फ्रेंड तेहो को देखता है। वो उससे बात करने की कोशिश करता है। इतने में तेहो उस पर चिल्लाने लगता है। कहता है तुम्हारी मुझसे बात करने की हिम्मत भी कैसे हुई, मैं तुम जैसे लोगों से बात नहीं करता। इतने में कुछ लोग आकर उससे कहते हैं तुम्हें अभी भी समझ में नहीं आ रहा है ना, इन अमीर बच्चों को तुमसे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसीलिए तुम्हें तुम्हारी जगह पता होनी चाहिए। इस तरफ लड़कियां कैंग के बारे में ही बात कर रही थी। कहती है जो भी पिछले रात हुआ उसके बाद भी वो मुंह उठाकर स्कूल आ गया, उसके अंदर हिम्मत तो बहुत है, लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, आखिर जेई ने उसे किस करने कैसे दिया? उसने कैंग को रोका क्यों नहीं? शायद वो भी उसे पसंद करती है। हेरा कहती है ऐसा हो भी सकता है, लेकिन मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं किसी गरीब इंसान के नजदीक भी नहीं जाऊंगी, ये मेरे डीएनए में ही नहीं है। थोड़ी ही देर में कैंग वहाँ पर पहुँचता है। इतने में रियान और बाकी के लोग भी आ जाते हैं। तभी उसे याद आता है एक लड़की ने उसे कहा था कि तुम कुछ भी ऐसा मत करना जिससे रियान को गुस्सा आ जाए। उस दिन चांदनी ने तुमसे जो कुछ भी कहा वो सारी बातें सच है। उस लड़के की मौत इसीलिए हुई क्योंकि उसने रियान को गुस्सा दिला दिया था। वो रियान के दोस्तों से बहुत डर गया था, इसीलिए वो भागते हुए रास्ते पर पहुंच गया जहाँ पर किसी ने जानबूझकर उसका मर्डर कर दिया। कैंग पूछता है उसने ऐसा क्या कर दिया जिससे रियान को इतना गुस्सा आ गया। वो लड़की बताती है सब कुछ जेई की वजह से हुआ है। वो लड़का जेई का फ्रेंड था और ये बात रियान को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। फिर रियान जेई से आकर पूछता है कल तुमने जो कुछ भी किया क्या वो करना जरूरी था? जेई पूछते है क्या तुम उस किसकी बात कर रहे हो? मैं चाहे जो भी करूँ इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। रियान पूछता है क्या तुम कैंग को पसंद करती हो? तुमने मुझसे ब्रेकअप कर लिया और तुमने मुझे रीजन भी नहीं बताया, लेकिन चाहे मुझे जो भी करना पड़े मैं सब कुछ पता लगा के रहूंगा कि आखिर तुम मुझसे क्या छुपा रही हो। बाहर आता ही उनसुक उससे कहता है मैं कैंग को हैंडल कर लूंगा और ये सारी चीजें बहुत ही शांति से होंगी। रियान कहता है मुझे शांति से कुछ भी नहीं चाहिए, मैं सबको दिखाना चाहता हूँ कि मेरी चीजों पर हाथ डालने का क्या अंजाम होता है। अब यूनसुक सारे scholarship वाले बच्चों को इकट्ठा करता है, कहता है अगर किसी ने भी कैंग से बात किया तो फिर उनके साथ भी यही होगा। ये सब सुन के कैंग हंसने लग जाता है, कहता है ये कितना फनी है, तुम लोग मेरे सामने ही मेरे खिलाफ प्लान बना रहे हो, थोड़ा तो अपना दिमाग यूज कर लो। ये सुनते ही चानमिन उसे मारने के लिए आगे आता है तो कैंग कहता है तुमने सुना नहीं क्या, यूनसुक ने तुम लोगों से ये कहा कि तुम्हें मुझसे बात नहीं करना है, तुम्हारा कान खराब है क्या? फिर क्लास खत्म होते ही वो जेई से बात करने आता है, कहता है उस दिन पार्टी में जो कुछ भी हुआ उसके लिए प्लीज मुझे माफ कर दो। जेई कहती कोई बड़ी बात नहीं है, उस चीज को इग्नोर करके भूल जाओ और मैं तुम्हें एक एडवाइस देना चाहती हूँ, तुम इस स्कूल से चले जाओ, रियान तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, तुम्हारा यहाँ से जाना ही बेटर रहेगा। कैंग कहता है तुम मेरी फिक्र मत करो, मैं अपना ध्यान रख सकता हूँ और उस दिन मुझे तुम्हें किस करके बहुत अच्छा लगा, मैं इस बात से खुश हूँ कि तुमने मुझे धक्का नहीं दिया। फिर अगले सीन में हेरा रियान से कहती है जेई को मनाने का मेरे पास एक आइडिया है, तुम्हें मुझे डेट करना चाहिए, अगर जेई तुम्हें मेरे साथ देखेगी तो पक्का उसे बहुत गुस्सा आएगा क्योंकि उसके अंदर अभी भी तुम्हारे लिए फीलिंग्स है। दूसरी तरफ जेई किसी क्लब में आई हुई थी, तभी उसे दोबारा से ब्लैकमेलर का मैसेज आता है। मैसेज में लिखा था कि अगर तुम मुझे ऐसे इग्नोर करती रही तो फिर मैं ये सारे वीडियोस तुम्हारे डैड को भेज दूंगा। उस वीडियो में वो किसी लड़के के साथ थी और पता चलता है कि ये वही लड़का था जिसको हमने सीरीज के शुरुआत में देखा था। जेई कहती है मैंने बहुत बार चेक किया, मेरे डैड बहुत ही गुस्से वाले हैं, अगर गलती से भी उन्हें पता चल गया तो वो मुझे भी ऐसे ही छुपा देंगे जैसे उन्होंने मेरी मॉम को छुपाया है। तो इन्हान उसे संभालता है, कहता है सब कुछ ठीक हो जाएगा, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। उस टाइम पर जेई नोटिस करती है जो पेन इन्हान के जेब में रखा था उसमें एक कैमरा लगा हुआ था। इसके पहले कि वो उसे कुछ भी पूछती तभी कुछ लोग आकर उसे वहां से ले जाते हैं। फिर अगले दिन कैंग लॉकर रूम में नोटिस करता है रियान अपने लॉकर में कोई टैबलेट रख रहा था। तभी उसे याद आता है इनान ने उसे बताया था कि उन लोगों ने उसके ड्रिंक्स में कुछ मिला दिया था। फिर अगले सीन में हम उन्हीं scholarship वाले बच्चों को देखते हैं जो कैंग को स्कूल से निकालने का प्लान बना रहे थे। कहते हैं हमें उसके साथ भी वही करना चाहिए जो हमने इनान के साथ किया था, अगर वो मर भी गया तो फिर किसी को क्या ही फर्क पड़ेगा। उस टाइम पर जुआन उनकी सारी बातें सुन रहा था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि एक्चुअली में जुआन प्रिंसिपल का बेटा था। प्रिंसिपल उससे कहती है तुम्हें रियान से दोस्ती बना के रखनी चाहिए, इसी में तुम्हारा फायदा है। तो जुआन उनसे पूछता है कि आखिर आपने इन्हान के डेथ को कैसे कवर अप किया था, आपने ऐसा क्या किया कि आखिर उस इंसिडेंट के बारे में एक भी आर्टिकल न्यूज में नहीं आया। प्रिंसिपल कहती है, मुझे नहीं पता कि तुम क्या बोल रहे हो। इस तरफ कैंग टीचर जीसू से कहता है, मैंने रियान को अपने लॉकर में ड्रग्स रखते हुए देखा था, इसलिए आपको मेरी मदद करनी होगी। अगर आपने मेरी मदद नहीं की तो फिर मैं आपके खिलाफ कंप्लेंट फाइल कर दूंगा। जीसू पूछती है, तुम कौन सा कंप्लेन करोगे? कैंग कहता है, आपने कई बार क्लास में देखा है लोग मुझे मारने की कोशिश करते हैं, फिर भी आप कुछ करते नहीं हो। मुझे प्रेस में बता देना चाहिए कि आखिर मेरे साथ क्या क्या हो रहा है। ये सब सुनकर वो डर जाती है, उसे उसकी हेल्प करनी ही पड़ती है। लॉकर खोलने पर उसे वहीं पर सारे टैबलेट्स मिलते हैं। जीसू कहती है, तुम इन टैबलेट्स की बात कर रहे थे, ये तो एंग्जाइटी के टैबलेट्स हैं। स्कूल का मेडिकल ऑफिस खुद ही इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब करता है। अगर तुम चाहते हो तो फिर तुम चेक करवा लो, पुलिस के पास जाने का कोई फायदा नहीं होगा, बस किसी के आने से पहले इसे वापस रख देना। दूसरी तरफ जेई हेरा को बताती है कि कोई उसे बहुत दिनों से ब्लैकमेल कर रहा है। वूजिन के बर्थडे पार्टी के दिन एक वीडियो निकाला गया था, चाहे तुम्हें कुछ भी करना पड़े, कैसे भी करके उस इंसान के बारे में पता लगाओ। ये सब सुन के हेरा बहुत डर गई थी। उसे ऐसा लग रहा था कि कहीं वो वीडियो उसका तो नहीं है। फिर अगले सीन में सारे बच्चे स्कूल ट्रिप पर आए हुए थे, जहाँ पर सबको अलग अलग रूम एलोकेट किया गया था। टीचर जीसू कैंग से कहती है, तुम्हें मार्केट जाकर कुछ सामान लाना होगा, मैं तुम्हें बाहर इसीलिए भेज रही हूँ ताकि तुम यहाँ के बच्चों को अवॉइड कर सको। मैं जानती हूँ वो लोग तुम्हें यहाँ भी परेशान करेंगे, मैं नहीं चाहती हूँ वो लोग तुम्हें परेशान करें। वो वहाँ से निकल ही रहा होता है, इतने में जई उसके सामने आ जाती है। कहती है, मुझे मार्केट में कुछ काम है, मुझे भी अपने साथ ले चलो। दूर से रियान उन दोनों को देख रहा था। काफी दूर आते ही बारिश शुरू हो जाती है, इसलिए उन्हें एक जगह पर वेट करना पड़ता है। तभी उनके पास एक पप्पी आता है, जिसे देखकर जई स्माइल करने लगती है। तभी कैंग उससे कहता है, तुम हंसते हुए बहुत अच्छी लगती हो, मैंने पहले तुम्हें कभी हंसते हुए नहीं देखा, तुम्हारे लाइफ में तो सब कुछ है, फिर तुम इतनी दुखी क्यों रहती हो? जई कहती है, मेरी लाइफ ऐसी ही रही है, मुझे हमेशा से यही सिखाया गया है कि दूसरों के सामने अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल किया जाता है। जय कहती है, तुम्हारा क्या, तुम तो इतने गरीब हो, लोग हमेशा तुम्हें परेशान करते रहते हैं, फिर भी तुम हंसते रहते हो। कैंग कहता है, मैं कभी खुद को दुखी या गरीब नहीं समझता था, लेकिन यहाँ पर आने के बाद लोगों ने मुझे ऐसा फील करवाया। दूसरी तरफ हम सारे scholarship वाले बच्चों को देखते हैं, वो कैंग को मारने के प्लान में थे। शानमिन उनसे कहता है, वो जैसे यहाँ पर आए उसे रूम में बंद करके वहाँ पे आग लगा देना। इस तरफ जेई कैंग से कहती है, तुम्हारे कपड़े भीग गए हैं, तुम मेरे विला चलो, वहाँ के स्टीमर में तुम अपने कपड़े सुखा लेना। तभी जीसू उन दोनों को साथ में अंदर जाते हुए देख लेती है। काफी देर बीत जाता है, कैंग जेई के कंधों पर ही सोने लग गया था। तभी जेई उसे कहती है, जब तुमने मुझे पार्टी में किस किया था मुझे उस चीज से बुरा नहीं लगा। रियान को पता चल गया था कि वो दोनों अभी साथ में हैं, इसलिए वो तुरंत ही प्रिंसिपल को कॉल करता है। कहता है, आप मास्टर की लेकर जेई के विला पहुंचिए। दूसरी तरफ जेई की बातें सुनकर कैंग उसके काफी क्लोज आ गया था। तभी जेई की नजर उसके ब्रेसलेट पे जाती है। उसे याद आता है उसने इन्हान के हाथ में भी यही ब्रेसलेट देखा था। इसके पहले कि वो उसे किस करता, तभी रियान वहाँ पर पहुंच जाता है। प्रिंसिपल कैंग से पूछती है, तुम कर क्या रहे हो? अब जे को कहीं ना कहीं कैंग पे शक हो रहा था, इसीलिए वो उसका पर्सनल रिकॉर्ड निकलवाती है। दूसरी तरफ कैंग जैसे ही क्लास पहुंचता है तो डेस्क पर उसकी फ्यूनरल वाली फोटो रखी हुई थी। कैंग कहता है, जैसा मैंने सोचा था तुम लोग तो उससे भी बदतर निकले। यूनसू कहता है, तुम एक्सपेल होने वाले हो, तो फिर तुम्हारा स्कूल आने का कोई सेंस नहीं बनता। फिर उसे कमेटी मीटिंग में बुलाया जाता है। प्रिंसिपल उससे कहती है, तुम्हें स्कूल से एक्सपेल किया जाता है। इतने में जेई वहाँ पर पहुंच जाती है। कहती है, वो जबरदस्ती मेरे विला में नहीं आया था, बल्कि मैंने उसे वहाँ पर आने के लिए कहा था। वो मेरे लिए कोई सामान लेकर आया था। अगर आप लोग को पनिशमेंट देना है तो फिर मुझे दे दो। इतना कहकर वो उसका हाथ पकड़ के उसे वहाँ से बाहर ले जाती है। रियान पूछता है, तुम कर क्या रही हो? जेई कहती है, आज के बाद से तुम कैंग का पीछा छोड़ दो, मैं कैंग को पसंद करती हूँ, इसलिए अगर तुमने इसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो फिर तुम्हें मुझे आंसर देना पड़ेगा। बाहर आते ही कैंग उससे पूछता है, तुमने मेरे लिए सब क्यों किया? तभी उसकी नजर उसके ब्रेसलेट पर जाती है, जो देखकर उसे याद आता है उसके और इनान के साथ में बहुत अच्छे मेमोरीज थे। कैंग कहता है, तुमने मेरे लिए जो कुछ भी किया इस वजह से लोग तुम्हें परेशान करेंगे। जेई पूछते तुम यहाँ पर आए क्यों हो, इसके पीछे का रियल रीजन क्या है? कैंग कहता है लगता है तुम जान गई हो कि आखिर मैं हूँ कौन। और इसी सीन के साथ एपिसोड टू यहीं पर खत्म होता है।